लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। असम के तिनसुकिया जिले के बागजान में स्थित सरकारी गैस कंपनी ऑयल इंडिया के तेल के कुएं में बीते मंगलवार को आग लग गई थी। इसमें से अभी भी आग की लपटें निकल रही हैं। मंगलवार दोपहर बाद तेल के कुएं में लगी आग इतनी भीषण थी कि इसे दो किलोमीटर दूर से भी साफ देखा जा सकता था। हालात पर काबू पाने के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां घटनास्थल पर मौजूद हैं। हाल ही में खबर सामने आई है कि आग आसपास के गांवों में भी फैल गई है और दो लोगों के शव बरामद किए गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार पिछले चौदह दिनों से गैस के कुएं से अनियंत्रित गैस रिसाव हो रहा था। जैसे ही गैस रिसाव शुरू हुआ, पैंतीस हजार लोगों को तीन राहत शिविरों में पहुंचाया गया। असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल के अनुसार असम सरकार आग पर काबू पाने में जुटी हुई है। अधिकारी स्थिति को नियंत्रित करने में प्रयासरत हैं। उन्होंने बताया कि आग आसपास के गांवों में फैल गई है। वहीं केंद्र सरकार के मंत्रियों से भी बात की गई है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री सोनोवाल ने स्थिति पर काबू पाने के लिए आपातकालीन सेवाओं, अग्निशमन सेना और पुलिस अधिकारियों को मौके पर तैनात करने के निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने स्थानीय लोगों से अपील की है कि घबराएं नहीं, सरकार आपके साथ है। वहीं जिला प्रशासन से लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं। बता दें कि इससे पहले मुख्यमंत्री सोनोवाल ने उद्योग मंत्री चंद्रमोहन को निर्देश दिए कि तुरंत बागजान जाएं और स्थिति का जायजा लें।